बिहार में जिस तरीके से गर्मी ने कहर बरपाया है, ऐसे में लोगों की समस्याएं सबसे ज़्यादा पानी को लेकर के हो रही हैं। जी हाँ, बिहार में गर्मी ने तांडव मचा रखा है। अप्रैल के महीने में पारा 41 डिग्री के ऊपर चला जा रहा है। सुबह 11 बजे की बातचीत करें तो उनतालीस डिग्री रह रहा है और दोपहर आते आते 41 से 42 डिग्री सेल्सियस रह जा रहा है। गर्मी की वजह से लोग परेशान हैं और स्कूल के समय सारणी में कल ही आदेश के बाद बिहार के सभी स्कूलों के समय सारणी में बदलाव किया गया है। ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक सभी स्कूलों को बंद कर देना है, यानी कि पूरा स्कूल जो है वो सुबह छः बजे से शुरू होगा और ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे आते आते स्कूलों को बंद कर दिया जाएगा। लेकिन बढ़ती गर्मी ने सबसे ज़्यादा चिंता में अगर ढकेलना शुरू किया है तो वो जल संकट को लेकर के है। बिहार के कुछ जिलों में जल संकट सबसे ज़्यादा मंडराने वाला है। अप्रैल का महीना चल रहा है, अभी मई जून जुलाई की गर्मी बाकी ही है। अभी ही बिहार के कई जिलों में जल संकट ने लोगों को परेशान कर रखा है। बारिश भी कम हो रही है। बारिश कम होने की वजह से बिहार के कुछ खास जिले हैं जिन जिलों में पानी की कमी बताई जा रही है। किन जिलों में सबसे ज़्यादा पानी की किल्लत है, तो चलिए आपको बता दें कि 44 प्रतिशत कम बारिश से बिहार के गया, siwan समेत 12 जिलों में पानी का संकट मंडरा रहा है। जी हाँ, बिहार में मानसून के दौरान 44 प्रतिशत कम बारिश हुई है। कहीं औसतन से 11 तो कहीं तिहत्तर प्रतिशत कम पानी बरसा है। सीधा असर भूगर्भ जलस्तर पर पड़ रहा है, जो अब देखने को मिला। विभिन्न जिलों में ग्राउंड जीरो पर लगातार गिरावट हो रही है। अच्छे संकेत नहीं है ये। अनुमान है कि एक दर्जन जिले के एक सौ सड़सठ पंचायत में पेयजल की समस्या हो रही है। इसे देखते हुए लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है। ऐसे इलाके में 1126 टैंकरों से पानी पहुंचाया जाएगा। आबादी की मांग के मुताबिक पेयजल की आपूर्ति होगी। अधिकारियों की टोली इसकी मॉनिटरिंग करेगी। पानी पताल जा रहा है, यह तो चिंतित कर ही रही है। राज्य के कई जिलों में पेयजल की गुणवत्ता भी प्रभावित हो रही है। सबसे ज़्यादा जो मामला है siwan के रघुनाथपुर, हनुमंत नगर और लक्ष्मीपुर में है। गया की बातचीत करें तो संग्रामपुर, टकनकुप्पा, बागेश्वरी, कटारी, डेल्हा और गोवाल बिघा। समस्तीपुर में विभूतिपुर, बिथान, दलसिंह सराय, हसनपुर, कल्याणपुर, खानपुर, मोहनपुर, मोदीनगर, मोरवा, पूसा, रोसड़ा, समस्तीपुर, सराय सरायरंजन, शिवाजी नगर।
तो इस तरीके से स्थितियां काफ़ी गड़बड़ हो रही हैं। अरवल, रोहतास, जहानापुर, भागलपुर के कुछ हिस्से में लगातार जलस्तर गिर रहा है। समस्याग्रस्त इलाकों में पानी पहुंचाने के लिए पीएचडी विभाग ने छः सात सौ टैंकर खरीदे हैं। पुराने टैंकरों की मरम्मत होगी। विभाग ने अभी लगभग 400 टैंकर मौजूद हैं। इसके साथ ही जिन जगहों पर पानी की समस्या हो रही है वहां पर लोगों को पेयजल बचाने के लिए जागरूक भी किया जा रहा है। बिहार में गिरते जलस्तर को देखते हुए रिसाव तालाब के निर्माण की व्यवस्था की जा रही है। रिसाव तालाब में मिट्टी और बालू से निर्मित टैंक में पानी को स्टोर कर उसे फिल्टर किया जाएगा, जिससे पानी की शुद्धता के साथ उसका संग्रह हो सके। एक रिसाव तालाब से 5000 लोगों की पानी की उपलब्धता होगा। आपको बताएं कि अधिकारी ललित कुमार यादव मंत्री पीएचडी विभाग के कहते हैं कि मानसून में बारिश कम हुई है। जिन जगहों पर जलस्तर में कमी हो रही है वहां पर जलापूर्ति की व्यवस्था की जा रही है। पानी के गिरते स्तर के लिए अधिकारियों की मॉनिटरिंग का निर्देश दिया जा चुका है। तो इस तरीके से बिहार से बिहार के 12 जिलों में पानी की किल्लत शुरू हो गई है। पानी बचाना बेहद ज़रूरी है। कई तरह के, के जागरूक अभियान भी चल रहे हैं पानी बचाने को लेकर के। तो थोड़ा सा भी अगर बारिश होता है तो आपसे हम भी निवेदन करेंगे कि उस पानी को स्टोर करें, प्यूरिफाई करें। तमाम व्यवस्था सरकार दे रही है, उसे प्यूरिफाई करें। पानी बचाना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि आने वाले वक्त में पानी की किल्लत बिहार जैसे राज्यों में अगर होने शुरू हो जाएंगे तो देश की स्थिति विकराल हो जाएगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखते रहिए हमारे चैनल the Bihar top. बहुत बहुत धन्यवाद।